एक फोर Stroke इंजन का संचालन। नमस्ते, एक फोर Stroke इंजन के संचालन के इस सेशन में आपका स्वागत है। पिछले सेशन में हमने इंजन और इसके पुर्जों के बारे में देखा। एक वाहन का इंजन एक इंटरनल कंबशन इंजन है, क्योंकि इंजन के भीतर ही ईंधन जलता है। आजकल ज़्यादातर मोटरसाइकिलों में फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन होता है, जहां पिस्टन के चार अलग स्ट्रोक्स के ज़रिए यह इंटरनल कंबशन होता है। इस सेशन में हम फोर स्ट्रोक इंजन साइकिल के विभिन्न चरणों को देखेंगे। आइए हम साइकिल से जुड़ी कई शब्दों के बारे में जानते हैं। यह टॉप डेड सेंटर है। यह एक ऐसा पॉइंट है जिससे ऊपर पिस्टन नहीं उठ सकता। यह बॉटम डेड सेंटर है। यह एक ऐसा पॉइंट है जिससे नीचे पिस्टन नहीं जा सकता। पिस्टन द्वारा कवर की गई दूरी को स्ट्रोक लेंथ कहते हैं। इस इंजन को फोर स्ट्रोक इंजन कहते हैं क्योंकि साइकिल पूरा करने के लिए पिस्टन स्ट्रोक लेंथ को चार बार कवर करता है। प्रति मिनट क्रैंकशाफ्ट का घूर्णन यानी रोटेशन नापने के लिए रोटेशन पर मिनट की इकाई इस्तेमाल होती है। फोर स्ट्रोक इंजन साइकिल के विभिन्न चरण हैं intake stroke, compression stroke, combustion stroke जिसे पावर स्ट्रोक भी कहा जाता है, और एग्जॉस्ट स्ट्रोक। एक फोर स्ट्रोक इंजन साइकिल का पहला चरण देखते हैं जिसे इनटेक स्ट्रोक कहा जाता है। इनटेक स्ट्रोक तब शुरू होता है जब पिस्टन नीचे की तरफ़ जाता है और इनटेक वाल्व खुल जाता है। इससे सिलेंडर के भीतर वैक्यूम पैदा हो जाता है और हवा और ईंधन का मिश्रण अंदर प्रवेश कर जाता है। उसके बाद इनटेक वाल्व बंद हो जाता है। कंप्रेशन स्ट्रोक। कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान इनटेक और एग्जॉस्ट दोनों वाल्व बंद होते हैं। पिस्टन सिलेंडर के ऊपरी छोर तक जाता है और ईंधन हवा के मिश्रण पर दबाव डालता है, जिससे यह अधिक ज्वलनशील हो जाता है। कंबशन स्ट्रोक या पावर स्ट्रोक। जब हवा ईंधन के मिश्रण पर अधिकतम दबाव होता है, तब स्पार्क प्लग एक स्पार्क पैदा करता है, जिससे हवा ईंधन का मिश्रण जल उठता है और एक छोटा विस्फोट होता है। यह ऊर्जा पिस्टन को नीचे की तरफ़ ले आती है। एग्जॉस्ट स्ट्रोक। पिस्टन एक बार नीचे टकराने पर एग्जॉस्ट वाल्व खुल जाता है। पिस्टन की ऊपर की तरफ़ की गति से एग्जॉस्ट गैस बाहर निकलकर वातावरण में मिल जाता है।
जब पिस्टन सिलेंडर के ऊपर पहुँचता है, एग्जॉस्ट वाल्व बंद हो जाता है और इनटेक वाल्व खुल जाता है। उसके बाद वापस से फोर स्ट्रोक संचालन शुरू हो जाता है। इसके साथ ही हम सेशन के आखिरी पड़ाव पर आ गए हैं। इस सेशन में हमने एक four stroke engine cycle के विभिन्न चरणों के बारे में सीखा। Intake stroke, compression stroke, combustion या पावर स्ट्रोक और एग्जॉस्ट स्ट्रोक। आशा है कि आपको इस सेशन में मज़ा आया। धन्यवाद।